दोस्तों कि आपको मालूम है कि आखिर दुबाई के पास इतना पैसा आता कहां से और दुबाई के सेख ऐसो अराम की जिंदगी जीने के लिए इतना सारा पैसा कहां से लाते हैं अगर हम आप से पूछें कि दुबई के पास पिछले 20 सालों में इतना सारा पैसा कहां से आया तो चलिए दोस्तों आये जानते हैं दोस्तों हमें पता आप लोगों से ये ज़्यादा तर लोगों का जवाब यही होगा कि वहाँ पर तेल की ख़दाने हैं लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि दुबई में जनरेट होने वाला जितना भी पैसा है उसका मात्र एक परसेंट ही तेल की वज़ा से आता हैं और बाकी 99 परसेंट कहां से आता हैं तो दोस्तों जादा नहीं बस 20-22 साल पीछे चले जाएं तो पहले दुबई के पास रेट के अलावा कुछ भी नहीं था लेकिन एक इंसान दुबई का पूरा नक से ही बदल दिया और दोस्तों ये इंसान ऐसे हैं जिन्होंने दूर की सोची और दुबई को आज दुबई का टूरिस्ट डेस्टिनेशन प्लेस के साथ साथ गलोबल हब और गलोबल डेस्टिनेशन बना डाला तबी दोस्तों दुनिया भर के बड़े लोग दुबई में जाके अपना एंपायर बिल्ड करने की सोचते हैं उसी के साथ दोस्तों आज दुबई ऐसी जगा बन गया है जहां पर आपको सब कुछ टॉप लेवल का मिलेगा फिर चाहे वो दुनिया का सबसे बड़ा मॉल हो दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग हो दुनिया का एक लौता सेवन इस्टार होटल बूर्ज अल अरब हो और दोस्तों आनन लेने के लिए लोग दुबई जाते हैं तुरिज्म के कारण दुबई के पास इतना पैसा आता है दोस्तों कि दुबई इतना अमिर बन गया है